देखिए Class-10th की एक्सरसाइज 7.1 का जो क्वेश्चन नंबर 2 है, क्वेश्चन में हमसे बोला गया है find the distance between the points 0, 0 and 36, 15। हमें क्या करना है, हमें यहाँ पर दो पॉइंट्स दे रखे हैं, एक पॉइंट है 0, 0 एंड दूसरा पॉइंट है 36, 15। इन दोनों पॉइंट्स के बीच की डिस्टेंस को हमें फाइंड करना है। आगे हमसे इन्होंने बोला है can you find the distance between the two towns A and B discussed in section 7.2। आगे इन्होंने बोला है कि, अ, एक सेक्शन 7.2 है बुक में, NCERT बुक में, वहाँ पर एक टाउन ए है और एक टाउन बी है, क्या हम उन दोनों टाउन के बीच की डिस्टेंस को भी फाइंड कर सकते हैं। अब देखिए ये चीज़ तो पता लगेगी जब हम उस सेक्शन को देखेंगे, तो उससे पहले हम क्या कर लेते हैं, पहले यहाँ से यहाँ तक का क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। यानी कि हमें क्या करना था इसमें, हमें 0, 0 और 36, 15 इन दोनों के पॉइंट, इन दोनों पॉइंट्स के बीच की डिस्टेंस को हमें यहाँ पर फाइंड करना था। तो पहले हम इन दोनों पॉइंट्स के बीच की डिस्टेंस को फाइंड करेंगे और उसके बाद जो है, उसके बाद जो है आगे वाला पोर्शन हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो देखिए सबसे पहला काम हम यहाँ पर क्या करेंगे, जो पहला पॉइंट है वो क्या है 0, 0 और दूसरा पॉइंट है 36, 15, ठीक है। अब देखिए सबसे पहली बात यह आ जाती है कि अगर हमें दो पॉइंट के बीच की डिस्टेंस निकालनी हो तो हम डिस्टेंस फॉर्मूला लगा सकते हैं और वहाँ से उन दोनों पॉइंट्स के बीच की डिस्टेंस को हम निकाल सकते हैं, ठीक है। मगर एक चीज़ और है इसमें कि अगर दोनों के दोनों पॉइंट्स में से कोई भी एक पॉइंट अगर ज़ीरो ना हो, जैसे मान लो यहाँ पर है, यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो दे रखा है एक पॉइंट, ठीक है। अगर जैसे मान लो यहाँ की मैं बात करता हूँ, एक पह-, अ, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है 7.1 का ही, वहाँ पर दो पॉइंट के बीच की डिस्टेंस निकालनी है, मगर इन दोनों पॉइंट्स में से कोई भी ज़ीरो नहीं है, ना तो ये ज़ीरो है पूरे का पूरा पॉइंट और ना ही ये ज़ीरो है। तो अगर इन दोनों में से कोई भी एक पॉइंट पूरा पूरा ज़ीरो नहीं है, पूरा पूरा, ठीक है, तो हम डिस्टेंस फॉर्मूला लगाने के लिए, डिस्टेंस निकालने के लिए यही डिस्टेंस फॉर्मूला यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, यही फॉर्मूला यूज़ करेंगे। मगर अगर हमारे पास ऐसा हो जाता है कि कोई एक पॉइंट, जैसे मान लीजिए 0, 0 है और दूसरा पॉइंट कुछ भी है, जैसे मान लीजिए 5, 4 है, तो अगर दो पॉइंट के बीच की डिस्टेंस हमें निकालनी है और उनमें से एक पूरा पॉइंट 0 0 हो जाए, ठीक है, तो हमें डिस्टेंस फॉर्मूला लगाने की ज़रूरत वहाँ पर नहीं पड़ती है इतना बड़ा, ठीक है, इतना बड़ा डिस्टेंस फॉर्मूला लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। वहाँ पर हम क्या करते हैं, जो 0 0 होता है उसको तो हटा करके और जो दूसरा पॉइंट होता है उसके जो कोऑर्डिनेट्स होते हैं उसका जो पहला वाला होता है उसका स्क्वायर कर दिया करते हैं, प्लस जो दूसरा वाला होता है उसका स्क्वायर कर दिया करते हैं, और डिस्टेंस इन दोनों पॉइंट के बीच की निकल जाती है, ठीक है। अब देखिए वही चीज़ यहाँ पर है, तो अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो इन दोनों में से एक पॉइंट जो है वो पूरे का पूरा ज़ीरो है, ठीक है, दूसरा जो है 36, 15 है। तो इन दोनों पॉइंट्स के बीच की डिस्टेंस निकालनी है तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, इन दोनों पॉइंट के बीच की डिस्टेंस को निकालने के लिए हम डायरेक्ट इतना लंबा फॉर्मूला ना लगाकर डायरेक्ट जो है हम क्या कर देंगे, अंडर रूट के अंदर जो दूसरे पॉइंट का एक्स कोऑर्डिनेट है यानी कि 36 उसका स्क्वायर कर देंगे और प्लस में जो दूसरा वाला पॉइंट, अ, दूसरा वाला कोऑर्डिनेट है वाई कोऑर्डिनेट उसका स्क्वायर कर देंगे, ठीक है।
मगर ये है कि हाँ दोनों में से दोनों, ये दोनों के दोनों ही ज़ीरो होने चाहिए। ऐसा नहीं कि ये फाइव था और ये ज़ीरो था तो फिर भी आपने यही फॉर्मूला लगाया, फिर नहीं लगेगा, फिर तो हम वही फॉर्मूला लगाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर अगर कोई एक पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो हो जाता है पूरा, तो फिर हम जो दूसरा कोऑर्डिनेट, दूसरा पॉइंट होता है उसका एक्स कोऑर्डिनेट लेकर के और वाई कोऑर्डिनेट लेकर के इस तरीके से उसके बीच की डिस्टेंस को निकाल सकते हैं। अब under root thirty six, thirty six का स्क्वायर करेंगे तो देखिए कितना आएगा। थर्टी सिक्स का जो स्क्वायर होता है वो होता है हमारे पास अंडर रूट बारह सौ छियानवे और प्लस फिफ्टीन का स्क्वायर जो आ जाता है वो आ जाता है दो सौ पच्चीस, ठीक है। थर्टी सिक्स की थर्टी सिक्स के मल्टीप्लाई करेंगे तो बारह सौ छियानवे आएगा, फिफ्टीन की फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो टू टू फाइव आ जाएगा। जब हम इन दोनों को ऐड करते हैं तो हमें मिल जाता है फिफ्टीन ट्वेंटी वन, ठीक। अब हम इसके क्या करेंगे, फैक्टर करेंगे। जब फिफ्टीन ट्वेंटी वन के हम फैक्टर करते हैं तो ये थ्री से कट जाएगा, तीन पंजे पंद्रह। अब थ्री की डिवाइड टू में नहीं जाएगी, हमें वन को भी मिलाना पड़ेगा। तो पहले यहाँ पर जब इकट्ठे टू डिजिट मिलाते हैं हम तो पहले ज़ीरो लगा लेते हैं, तीन सत्ते इक्कीस आ जाएगा। और उसके बाद जो है यहाँ पर फिर से तीन से कटेगा ये, तीन तीन इकन तीन, दो आ जाएगा बीस, तीन छंग अट्ठारह, दो तीन नम सत्ताईस, फिर तेरह से कट जाएगा ये, तेरह इकन तेरह, तेरह तिया उनतालीस, फिर थर्टीन वन ज़ा थर्टीन। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं इसके फैक्टर करने के बाद हमें मिला three into three into thirteen into thirteen. अब यहाँ पर एक पेयर ये बन रहा है थ्री का और एक थर्टीन का पेयर बन रहा है, तो इसमें से वही चीज़ बाहर आती है जिसका पेयर बनता है। तो एक तो थ्री आ जाएगा बाहर और एक थर्टीन आ जाएगा, तेरह तिया उनतालीस यूनिट, ठीक है। ये इन दोनों पॉइंट के बीच की डिस्टेंस आ चुकी है, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन में हमसे आगे बोला गया था कि क्या आप उन दोनों टाउन के बीच की डिस्टेंस निकाल सकते हैं जो section two point seven point two में डिस्कस करे गए हैं, ए और बी। अब देखिए पहले उसको मैं दिखा देता हूँ आपको, ठीक है। देखिए जो सेक्शन सेवन पॉइंट टू है वो ये है, ठीक है, और यहाँ पर पॉइंट ए ये रहा, और ये जो पॉइंट है ये वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस का इंटरसेक्ट पॉइंट है। तो जहाँ पर दोनों एक्सिस एक दूसरे को काटती हैं वहाँ का जो कोऑर्डिनेट रहता है वो क्या रहता है, ज़ीरो कॉमा ज़ीरो। तो ए के कोऑर्डिनेट ज़ीरो कॉमा ज़ीरो है। दूसरा ये जो बी पॉइंट है वो यहाँ पर है। अगर मैं इसके कोऑर्डिनेट निकालूंगा तो हमें ये पता है कि किसी भी पॉइंट के अगर कोऑर्डिनेट हम निकालते हैं तो हम सबसे पहले उसे ये देखते हैं कि वो एक्स एक्सिस में कितनी डिस्टेंस चला। तो यहाँ पर अगर हम देखते हैं तो ये पॉइंट बी है, हमें इसकी सीध में आना है तो हम ये देखेंगे एक्स एक्सिस की किस किस नंबर की सीध में यहाँ आ रहा है। तो यहाँ से यहाँ तक ये थर्टी सिक्स चला, तो इसका जो एक्स कोऑर्डिनेट हो जाएगा वो कितना आ जाएगा, थर्टी सिक्स। और जब ये ऊपर को चला तो कितना चला, देखो यहाँ पे दे रखा है फिफ्टीन किलोमीटर, ठीक है। तो यहाँ से यहाँ तक का जो वाई कोऑर्डिनेट आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, फिफ्टीन। तो अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो हमें ए के जो कोऑर्डिनेट्स मिले वो कितने मिले, ए कॉमा ज़ीरो कॉमा ज़ीरो, और जो बी के कोऑर्डिनेट मिले वो मिले थर्टी सिक्स कॉमा फिफ्टीन, जो कि बिल्कुल यही है, ठीक है। तो इसलिए हम यहाँ पर कह सकते हैं कि जो ये दो टाउन हैं, जो ये दो टाउन हैं ए और बी, इन दोनों पॉइंट्स के बीच की डिस्टेंस, इन दोनों टाउन के बीच की डिस्टेंस भी कितनी होगी, यही होगी 39 यूनिट। अब देखिए यहाँ पर तो हमने ओनली यूनिट लगाया था क्योंकि यहाँ पर हमें ओनली पॉइंट्स दे रखे थे, मगर जब हम टाउन की बात करते हैं तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं the distance, the distance between town A and B, A and B, A and B town के बीच की जो डिस्टेंस हो जाएगी वो कितनी आ जाएगी, 39। यहाँ पर यूनिट नहीं लिखेंगे, ये डिस्टेंस किलोमीटर में दे रखी थी तो यहाँ पर ये किलोमीटर आ जाएगा, ये इसका आंसर आ जाएगा। तो ए और बी के बीच की डिस्टेंस जो है वो 39 किलोमीटर है, ये इसका आंसर आ जाएगा।